सभी को नमस्कार, मैं Dr. Deepali nigam आज आप सभी के समक्ष Physical Education के नए लेक्चर का टॉपिक लेकर आई हूं, eminent sports personality of India. Olympic का नाम सामने आते ही भारतीय हॉकी का वो स्वर्णिम दौर जो आज भी सुर्खियां बटोरता है, हमारे सामने आ जाता है। भारत जो गोल्डन रिकॉर्ड अपने नाम रखता है, हॉकी में आठ स्वर्ण पदकों का दबदबा इस दौर में भी दूसरी टीमों के लिए उदाहरण है। हालांकि 1980 के मॉस्को में ओलंपिक के बाद यह सिलसिला टूट गया था। टोक्यो में हम ओलंपिक में गोल्ड तो नहीं जीत पाए थे, लेकिन कांस्य पर हमने जरूर कब्जा कर लिया था। भारत के ओलंपिक के इतिहास में हॉकी को सर्वोच्च स्थान प्राप्त है और यही एक खेल है जिसपे हमने राज किया है। हॉकी में भारत ने अब तक आठ स्वर्ण पदक सहित कुल बारह मेडल अपने नाम किए हैं। आइए हम उन यादों को समेटते हैं और जिसे हम याद कर हम आज भी रोमांचित हो उठते हैं। ऐसी है हमाकी, हमारी हॉकी पर गर्व करने वाली गोल्डन गाथा। और इस गोल्डन गाथा में के महानायक हैं MAJOR DHYAN CHAND. जी हाँ, जादूगर MAJOR DHYAN CHAND. आज भी हम इनके व्यक्तित्व के बारे में जानने के लिए इच्छुक रहते हैं। MAJOR DHYAN CHAND जी का जन्म उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जिले में हुआ था, जिसे आज हम प्रयागराज के नाम से जानते हैं। और MAJOR DHYAN CHAND जी के पिताजी का नाम समेश्वर दत्त सिंह था, जो कि भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर कार्यरत थे और उन्हें हॉकी खेलना बहुत पसंद था। लेकिन MAJOR DHYAN CHAND जी का बचपन में हॉकी के प्रति कोई भी रुझान नहीं था, जबकि उनका रुझान कुश्ती में ज्यादा था। लेकिन धीरे-धीरे समय बीतता गया, उनकी जो शिक्षा दीक्षा हुई वो सरकारी कॉलेज में हुई, सरकारी स्कूल कॉलेज में हुई। और सोलह साल की उम्र में उन्नीस सौ बाईस में उन्होंने इंडियन आर्मी को ज्वाइन कर लिया था। उसके बाद उनका धीरे-धीरे आकर्षण हॉकी की ओर बढ़ता चला गया। मेजर तिवारी के अंडर में उन्होंने, अ, कई सारी हॉकी की बारीकियों को सीखा और तभी से उनके मन में एक अलग जग गई थी हॉकी के प्रति। और मेजर तिवारी के सुपरविजन में MAJOR DHYAN CHAND जी ने अपने हॉकी के खे-, करियर को आगे बढ़ाया। उन्नीस सौ अट्ठाईस में पहली बार MAJOR DHYAN CHAND जी ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था ओलंपिक खेलों में। यह पहला समय था जिसमें भा-, अ, MAJOR DHYAN CHAND जी ने भारत को पूरे विश्व में एक नई पहचान दिलाई। अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर में MAJOR DHYAN CHAND जी ने भारतीय हॉकी टीम को एक नए आयाम तक पहुंचाया। उन्नीस सौ अट्ठाईस में एम्स्टर्डम, उन्नीस सौ बत्तीस में लॉस एंजलिस और उन्नीस सौ छत्तीस में बर्लिन ओलंपिक खेलों में लगातार स्वर्ण पदक भी प्राप्त हुआ। उनके मा-, उनकी कैप्टनसी में भारत ने लगातार तीन बार गोल्ड प्राप्त किया। पहले ही मैच में तीन गोल, ओलंपिक में पैंतीस और अंतर्राष्ट्रीय मैचों में चार सौ से भी ज्यादा गोल और पूरे करियर में 1000 से भी ज्यादा गोल करने वाले MAJOR DHYAN CHAND जी का नाम स्वर्णिम अक्षरों में आज भी हॉकी के क्षेत्र में लिखा जाता है। अपने अंतिम वर्षों में MAJOR DHYAN CHAND जी को 1956 में 51 साल की उम्र में भारत सरकार द्वारा भारत के तीसरे सबसे महत्वपूर्ण नागरिक सम्मान द्वारा पद्म भूषण द्वारा सम्मानित किया गया। उन्होंने अपने रिटायरमेंट के बाद राजस्थान के माउंट आबू में भी कोचिंग कैंप्स में हॉकी के गुणों को बहुत सारे खिलाड़ियों को सिखाया और इसके बाद वो एनआईएस पटियाला में चीफ हॉकी कोच के रूप में भी कार्यरत रहे। उन्होंने कई वर्षों तक इस पोस्ट को भी संभाला और इस महान शख्सियत ने 3 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी को अंतिम सांस ली और हमेशा हमेशा के लिए शांत हो गए। आइए MAJOR DHYAN CHAND जी के बारे, जीवन के बारे में कुछ रोचक तथ्य हैं जिनको मैं बताना चाहूंगी। यहाँ पर ध्यानचंद जी की हॉकी स्टिक के बारे में लोगों को बहुत ही उत्सुकता थी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्होंने अपनी हॉकी में कुछ मैग्नेट लगा रखा हो, और इसको जांचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मैच जब नीदरलैंड में हो रहा था तो वहां के ऑफिशियल्स ने उनकी हॉकी को तोड़कर भी चेक किया था। MAJOR DHYAN CHAND जी का जो असली नाम था वो ध्यान सिंह था। ध्यानचंद के नाम लगने से चंद जो उनके नाम में लगा, इसकी भी एक रोचक तथ्य है, क्योंकि भारतीय सेना में जब वो थे उस समय उनको बड़ा ही हॉकी खेलने का इतना जुनून था कि वो चांदनी रात में भी हॉकी की अभ्यास किया करते थे और उनकी प्रैक्टिस को देखकर उनके साथी और उनके सा, जो दर्शक लोग थे उन्होंने उनका नाम चंद्र रख दिया था और धीरे-धीरे चंद्र से ये चंद होता चला गया और आज सभी ध्यानचंद के नाम से, MAJOR DHYAN CHAND जी के नाम से इनको जानते हैं। MAJOR DHYAN CHAND जी के प्रशंसकों में जो जर्मनी के तानाशाह हिटलर थे वो भी इनकी प्रशंसकों की श्रेणी में थे और वो इतना इनके खेल से प्रभावित थे कि उन्होंने ओलंपिक खेलों के बाद इनको तुरंत ऑफर किया था जर्मन मिलिट्री में शामिल होने के लिए, लेकिन MAJOR DHYAN CHAND जी ने ऑफर था उसको ठुकरा दिया। MAJOR DHYAN CHAND जी के नाम से 2002 में ध्यानचंद अवार्ड भी शुरू किया गया। ये एक लाइफ टाइम अवार्ड है जो कि खेलों में अच्छे प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को और रिटायरमेंट के बाद भी यदि किसी खे, किसी खेल में किसी ने बहुत अच्छा योगदान दिया है तो उसको दिया जाता है। तो ये अवार्ड 2002 से शुरू हुआ था, जिसको हम लोग MAJOR DHYAN CHAND जी के जन्मदिन पर देखते हैं कि MAJOR DHYAN CHAND जी का जन्म, जो कि नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में जाना जाता है, राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में पूरे भारत में मनाया जाता है। इसके अलावा MAJOR DHYAN CHAND जी के नाम पर भारत की राजधानी दिल्ली में एक स्टेडियम भी है जिसमें सबसे पहला एशियन गेम खेला गया था 1951 में।
भारत सरकार ने इनके प्रदर्शन से प्रभावित होकर, इनके अचीवमेंट से प्रभावित होकर एक डाक टिकट भी जारी किया था इनके सम्मान में। और आज पूरा भारत 29 अगस्त को इनके जन्मदिन को भारत नेशनल स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाता है। और इस दिन सर्वोच्च खेल पुरस्कार, जिसको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता है, अर्जुन अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड भी दिए जाते हैं, जो कि राष्ट्रपति द्वारा खेलों के क्षेत्र में उच्च प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को और खेलों के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले खिलाड़ियों को दिए जाते हैं। MAJOR DHYAN CHAND जी ने अपने पूरे करियर में कुछ कोट्स दिए थे, कुछ कोटेशंस थे जो मैं यहाँ पढ़ रही हूँ। If you could not get a goal from that you did not deserve to be on my team. Next उनका एक बहुत अच्छा कोट था, it is not my country's duty to push me ahead, it is my duty to push my country ahead. ये बहुत ही इंस्पायर करता है मुझे भी। मैं यहाँ पर और भी कोट्स बताना चाहूंगी जो 1936 बर्लिन ओलंपिक खेलों के दौरान लोगों ने कोट किए थे। The Olympic complex now has a magic show too, visit the hockey stadium to watch the Indian magician Dhyan Chand in action. तो आप समझ लीजिए विश्व में, पूरे विश्व में उनके खेल का कितना परचम फहरा हुआ था। सर डॉन ब्रैडमैन को हम में से कौन नहीं जानता है, ये क्रिकेट के महानायक हैं, क्रिकेट के महानायक हैं और आ, क्रिकेट में इनका नाम बहुत ही सम्मान के साथ लिया जाता है। जिस तरीके से क्रिकेट में सर डॉन ब्रैडमैन का नाम लिया जाता है, उसी तरीके से MAJOR DHYAN CHAND जी का नाम हॉकी के क्षेत्र में सम्मान के साथ लिया जाता है। और सर डॉन ब्रैडमैन ने एक बार इनके बारे में कहा था, he scores goals like runs in cricket. और इस साल भारत भी विश्व कप की मेजबानी करने जा रहा है, विश्व हॉकी कप की मेजबानी करने जा रहा है, जो कि भारत के उड़ीसा में आयोजित होने जा रहे हैं। और मेरी पूरी भारतीय हॉकी टीम को हृदय से बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं हैं कि हम फिर से एक बार गोल्ड जीतें और अपने देश का नाम पूरे विश्व में गौरवान्वित करें। इसी शुभकामनाओं के साथ मैं आज के इस, इस लेक्चर को समाप्त करती हूं और अगले लेक्चर में मैं नए एक विषय के साथ, एक नई एमिनेंट स्पोर्ट्स पर्सनालिटी के साथ आपके बीच में उपस्थित होंगी। नमस्कार।